केंद्र सरकार ने तमिलनाडु और राजस्थान में उर्वरकों की कमी की खबरों को खारिज करते हुए कहा है कि चालू रबी सत्र के लिए देश भर में यूरिया और डीएपी सहित प्रमुख उर्वरक पर्याप्त मात्रा में उपलब्ध हैं। उर्वरक मंत्रालय ने एक बयान में कहा कि कुछ मीडिया रिपोर्ट्स में त्रिची, तमिलनाडु और राजस्थान में उर्वरकों की कमी का दावा किया गया है। ऐसी खबरें तथ्यों से परे हैं। यह स्पष्ट किया जाता है कि देश में चल रहे रबी मौसम की जरूरतों को पूरा करने के लिए पर्याप्त मात्रा में उर्वरक उपलब्ध हैं। केंद्र सरकार सभी राज्यों को जरूरत के अनुसार उर्वरक भेज रही है और यह संबंधित राज्य सरकारों की जिम्मेदारी है कि वे जिला के भीतर और जिलों के बीच बेहतर वितरण प्रणाली के माध्यम से इसकी उपलब्धता सुनिश्चित करें। मंत्रालय के मुताबिक वर्ष 2022 के रबी सत्र के लिए यूरिया की जरूरत 180 लाख अठारह हजार टन रहने का अनुमान है और अनु-, आनुपातिक आधार पर 16 नवंबर तक आवश्यकता सत्तावन लाख चालीस हजार टन थी, जिसके विरुद्ध सरकार ने बानवे लाख चौवन हजार टन की उपलब्धता सुनिश्चित की है। इस दौरान यूरिया की बिक्री अठतीस लाख तैंतालीस हजार टन रही। इसके अलावा राज्यों के पास चौपन लाख ग्यारह हजार टन का पहले से स्टॉक पड़ा है और इसके अलावा यूरिया संयंत्रों में एक लाख पाँच हजार टन और बंदरगाहों पर पाँच लाख तीन हजार टन का भंडार उपलब्ध है। मंत्रालय ने कहा है कि डीएपी के मामले में रबी सत्र के लिए अनुमानित आवश्यकता पचपन लाख अठतीस हजार टन की है और आनुपातिक आधार पर 16 नवंबर तक आवश्यकता छब्बीस लाख अट्ठानवे हजार थी, जबकि मंत्रालय ने छत्तीस लाख नब्बे हजार टन की उपलब्धता सुनिश्चित की है। इस दौरान डीएपी की बिक्री चौबीस लाख सत्तावन हजार टन रही और इसके अलावा राज्यों के पास बारह लाख तैंतीस हजार टन का पहले से बचा हुआ स्टॉक पड़ा है। इसके अलावा मांग को पूरा करने के लिए डीएपी संयंत्रों में इक्यावन हजार टन और बंदरगाहों पर चार लाख इक्यावन हजार टन का स्टॉक उपलब्ध है। इसी तरह रबी सीजन के लिए एमओपी की अनुमानित आवश्यकता चौदह लाख पैंतीस हजार टन है और 16 नवंबर तक आनुपातिक आवश्यकता पाँच लाख अट्ठाईस हजार टन थी, जबकि मंत्रालय ने आठ लाख चार हजार टन की उपलब्धता सुनिश्चित की। इस अवधि के दौरान एमओपी की बिक्री तीन लाख एक हजार टन हुई और राज्यों के पास इसका पहले से बचा हुआ स्टॉक पाँच लाख तीन हजार टन है। इसके अलावा एमओपी की मांग को पूरा करने के लिए बंदरगाहों पर भी एक लाख सत्रह हजार टन का भंडार पड़ा हुआ है। एनपीकेएस उर्वरकों के मामले में रबी सत्र के लिए अनुमानित आवश्यकता छप्पन लाख सतानवे हजार टन की है और 16 नवंबर तक आनुपातिक आधार पर आवश्यकता बीस लाख बारह हजार टन थी। इसके एवज में मंत्रालय ने चालीस लाख छिहत्तर हजार टन की उपलब्धता सुनिश्चित की। इस दौरान एनपीकेसी बिक्री पंद्रह लाख निन्यानवे हजार टन रही और इसके अलावा राज्यों में चौबीस लाख सत्तर हजार टन का पहले का बचा हुआ स्टॉक पड़ा है, जबकि मांग को पूरा करने के लिए संयंत्रों में एक लाख चौबीस हजार टन और बंदरगाहों पर दो लाख तिरानवे हजार टन का स्टॉक अवेलेबल है। रबी सत्र के लिए सिंगल सुपर फास्फेट यानी एसएसपी की अनुमानित आवश्यकता तैंतीस लाख चौसठ हजार टन है और 16 नवंबर तक आनुपातिक आवश्यकता चौदह लाख पाँच हजार टन थी, जबकि मंत्रालय ने चौबीस लाख उनासी हजार टन की उपलब्धता सुनिश्चित की है।
इस दौरान एसएसपी की बिक्री नौ लाख पच्चीस हजार टन रही और इसके अलावा राज्यों में पंद्रह लाख चौवन हजार टन का पहले का बचा हुआ स्टॉक पड़ा है। मांग को पूरा करने के लिए संयंत्रों में एक लाख पैंसठ हजार टन का स्टॉक भी उपलब्ध है। मंत्रालय ने कहा है, इस प्रकार देश में यूरिया, डीएपी, एमओपी, एनपीके के एस और एसएसपी उर्वरकों की उपलब्धता रबी सत्र की जरूरतों को पूरा करने के लिए फिलहाल पर्याप्त है। वर्तमान में गेहूं, चना और sarson जैसी रबी रबी की फसलों की बुआई चल रही है। सरकारी आंकड़ों के अनुसार इस रबी सत्र में 18 नवंबर तक सभी रबी फसलों के तहत कुल खेती का रकबा बढ़ा है और यह दो लाख दो सौ अड़सठ लाख अस्सी हजार हेक्टेयर है, जो एक साल पहले की समान अवधि में 250 लाख छिहत्तर हजार हेक्टेयर था। Bureau report, market times TV.